हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं परुथी ट्यूटोरियल और मैं हूं आपका दोस्त sagar paruthi। आज हम जो करने वाले हैं वो है moment of resistance हम निकालेंगे in a singly reinforced beam. Beam हमारे पास है singly reinforced beam but by limit state method. हम इस फिगर को जो सॉल्व करने वाले हैं वो किस वैल्यू से करने वाले हैं, that is limit state method से, जिसको हम एल एस एम बी बोलते हैं, limit state method से। अब बीम के अंदर क्या-क्या दिया हुआ है, आपके पास बीम के अंदर विड्थ गिवन है, that will be your small B 400 mm। आपके पास ओवरऑल डेप्थ गिवन है, that will be overall depth कितनी गिवन है आपके पास, ओवरऑल डेप्थ गिवन है 600 एम एम, ओवरऑल डेप्थ गिवन है आपके पास 600 एम एम। इसके साथ साथ आपके पास इफेक्टिव डेप्थ, ये इफेक्टिव कवर गिवन है, इफेक्टिव कवर 50 एम एम एंड इफेक्टिव डेप्थ आपके पास हो जाएगी यहां से 550 एम एम। इफेक्टिव डेप्थ क्या होती है, टॉप सरफेस से लेके रेनफोर्समेंट के सेंटर तक का डिस्टेंस इफेक्टिव डेप्थ। आपके पास ग्रेड ऑफ कंक्रीट भी गिवन है M twenty and F E चार सौ पंद्रह ग्रेड ऑफ स्टील। आपके पास दो पार्ट में केस दिया हुआ है, पहला पार्ट खाली चार सरिये दिए सिक्स के, फिर अलग से है दूसरा पार्ट, सारा कुछ सेम है बट उसका रेनफोर्समेंट अलग है। तो मैं पहले पहले पार्ट को करूंगा जिसमें मेरे पास चार सरिये लगाए हैं मैंने 16 एम एम डायमीटर के, और हमें निकालना है क्या क्वेश्चन में, find out the M R, जिसको हम क्या बोलते हैं, moment of resistance, moment of resistance. तो हम करेंगे इसको, करने के लिए सबसे पहला हमारे पास यहाँ पे क्या रहेगा, इन दिस सबसे पहला मेरे पास स्टेप नंबर 1 जो मेरा रहेगा that will be X U की वैल्यू को निकालना। ये है depth of neutral axis, depth of neutral axis को निकालना। अब डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस को निकालने के लिए मैं इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करूंगा जो कि हमने सीखा था, 0.36 B into X U F C के equal to 0.87 F Y A S T. ये फॉर्मूला जब हम यूज करेंगे इसके अंदर हमारे पास एक्स यू की वैल्यू मुझे निकालनी है। इसके लिए मेरे को ए एस टी जो निकलेगा वो मैं कैसे निकालूंगा, ए एस टी हमारे पास यहाँ पे जो है A S T, A S T will be equal to 4 into pi by 4 डायमीटर का स्क्वायर, डायमीटर कितने दिया हुआ है 16 एम एम, तो 16 का स्क्वायर करूंगा तो ऑटोमेटिकली वहां से मेरा ए एस टी कितना आएगा 804.25। तो सारी वैल्यूज मेरे को एफ वाई की वैल्यू, इस एफ वाई की अगर मैं बात करूं, this F Y is 415 newton per M M square. ये एफ वाई कहां से आया? This F Y is came from the grade of steel. And इस एम ट्वेंटी से हमारे पास क्या मिलता है हमेशा एफ सी के। एफ सी के की वैल्यू मिल जाती है यहां से 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, जो कि मैंने यहां पर पुट करी है। This F C K, this F C K is from M twenty and this will be equal to 20 newton per M M square. सारी वैल्यूज डालने के बाद मेरा सबसे पहला जो स्टेप होगा वो एक्स यू को निकालना है, वो निकल जाएगा 100.82 एम एम। अब एक्स यू की वैल्यू निकल गई, अब मुझे निकालना है नेक्स्ट स्टेप में एक्स यू लिमिटिंग की वैल्यू, एक्स यू लिमिटिंग की वैल्यू। एक्स यू लिमिटिंग के लिए आपको I S four five six two thousand को लेना है। वहां पर आपको X U limiting by D की वैल्यू लिखी हुई है 0.48, किसके लिए? एफ ई 415 के लिए। हर ग्रेड के लिए वैल्यू अलग है। तो यहां से मैं डी को इधर मल्टीप्लाई कर दो, डी को यहां मल्टीप्लाई कर देता हूं तो एक्स यू लिमिटिंग का फॉर्मूला क्या बन जाता है 0.48 इंटू इफेक्टिव डेप्थ। तो यहां पर वही कर रखा है, X U limiting is equal to 0.48 into effective depth कितनी है क्वेश्चन में 550 एम एम। तो वहां से मेरा एक्स यू लिमिटिंग की वैल्यू कितनी आ जाएगी 264 एम एम। अब दोनों वैल्यू आ चुकी हैं, एक्स यू की वैल्यू आ चुकी है, एक्स यू लिमिटिंग की वैल्यू आ चुकी है। दोनों वैल्यू को कंपेयर करूंगा, जब मैं कंपेयर करता हूं तो मेरे पास यहां पे आता है X U is less than X U limiting, तो मैं बोल सकता हूं वो बीम कौन सी बन गई, अंडर Reinforced Beam बन गई। And in case of under reinforced beam हम उस केस में दोनों फॉर्म में लगा सकते हैं और दोनों से आंसर सेम आता है। The first formula will be what? The first formula will be this, M U is equal to 0.36 F C K B into X U D minus zero point four two X U. Same तरीके से यहां पे जब अंडर रेनफोर्स्ड आ जाता है, जहां पे मेरा अंडर रेनफोर्स्ड आ जाता है वहां पर ये फॉर्मूला यूज करेंगे एम यू का moment of resistance का formula, that is M O R, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में भी बोल सकते हैं, एम ओ आर का फॉर्मूला 0.36, एफ सी की वैल्यू 20, बी की वैल्यू 400, एक्स यू की वैल्यू 100.82 डाल दी, डी की वैल्यू 550, 0.42, एक्स यू की वैल्यू 100.82 निकाली थी वो डाल दी। सारा सॉल्व करेंगे तो 147.40 इंटू टेन की पावर सिक्स न्यूटन एम एम आएगा और इसको सॉल्व करने के बाद मेरे पास आंसर निकल जाएगा that will be 147.4 kilo newton metre. इसके अलावा, इसके अलावा मैं एक फॉर्मूला और इस्तेमाल कर सकता हूं यहाँ पे, वो फॉर्मूला क्या है, M U is equal to, इसके अलावा मैं एक फॉर्मूला और इस्तेमाल कर सकता हूं जिससे कि मेरा आंसर जो है वो बिल्कुल ठीक माना जाएगा जो हमने निकाला है, that will be equal to जो हमने लगाना है M U is equal to zero point eight seven F Y A S T D minus zero point four two X U. दोनों केस में जो moment of resistance की वैल्यू आएगी that will be correct. 0.87 F Y की वैल्यू 415, ए एस टी की वैल्यू, डी की वैल्यू, एक्स यू की वैल्यू, सारी वैल्यूज पुट करने के बाद आपके पास पहले जो निकलेगा वो न्यूटन एम एम में आंसर आएगा, that will be comes out as this value, and फिर उसको किलो न्यूटन मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 10 की पावर 6 से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे मेरा पहला केस खत्म हो जाता है। इसके बाद इन केस नंबर 2, पहले केस में तो खाली था 4 numbers 16 M M diameter, in the second case 6 number 25 M M diameter. वो कैसे करेंगे, अगर मैं 6 नंबर की बात करूं तो एरिया चेंज हो जाएगा, area become 6 into pi by 4 diameter का square, area will change. Area change होने की वजह से जब आप इस फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले में आप ए एस टी की वैल्यू डालेंगे, अब ये फॉर्मूला फिर से जब लगाएंगे फॉर द सेकंड केस, वहां पे आप सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे, ए एस टी आपका चेंज हो चुका है, तो इस फॉर्मूले में जब आप डालते हैं तो फिर मेरे पास क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स यू की जो वैल्यू आएगी वो सेम नहीं आएगी, वो चेंज हो जाएगी। बट एक्सयू लिमिटिंग चेंज नहीं होता, एक्सयू लिमिटिंग कोड में से आता है तो ये चेंज नहीं होता। एक्सयू लिमिटिंग जो ऐसे मैंने पहले निकाला था, कितना निकाला था, 264 mm, इस तरीके से।
तो अब भी एक्सयू लिमिटिंग की जो वैल्यू इस केस में रहेगी वो वही रहेगी जो पहले थी 264 mm। अब एक्सयू भी है आपके पास, एक्सयू लिमिटिंग भी है आपके पास, दोनों को कंपेयर करता हूं तो एक्सयू बड़ा आता है एक्सयू लिमिटिंग से, तो मैं बोल सकता हूं ये ओवर रेनफोर्स्ड सेक्शन है, it is over reinforced section. In the over reinforced section the moment of resistance will be calculate by this formula. इस केस में हमारे पास जो फॉर्मूला रहता है moment of resistance का, that will be 0.36 FCK into B into XU limiting D minus 0.42 XU limiting. ये फॉर्मूला रहता है हमारे पास। XU लिमिटिंग की वैल्यू जो थी वो 264 mm थी, हम उसका इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर पुट करेंगे। अब मैं इसके अंदर सारी वैल्यूज को पुट कर दूंगा, तो मेरे पास यहाँ पे पुट करने के बाद सारी वैल्यूज को, जब मैं इसके अंदर सारी वैल्यूज को पुट करूंगा, यहाँ पे 0.36 FCK B XU limiting D minus 0.42 XU limiting, तो यहाँ से मेरे पास जो मोमेंट निकलेगी, moment of resistance निकलेगी, that will be comes out as, अगर आप बात करें यहाँ से तो शुरू में जो moment of resistance निकलेगी that will be comes out as triple three point eight seven into ten की पावर सिक्स न्यूटन एम एम। इसको मैं थाउजेंड से डिवाइड करूंगा तो किलो न्यूटन मीटर में हमारा आंसर आ जाएगा। ऐसे मैं किसी भी क्वेश्चन की moment of resistance निकाल सकता हूं, चाहे वो अंडर रेनफोर्स सेक्शन आए चाहे वो ओवर रेनफोर्स सेक्शन आए। होप आपको इसकी वीडियो अच्छी लगी है, तो आप इसको जरूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.